आज हम बात करने वाले हैं बिग बैंग theory के बारे में। आज के समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग सिद्धांत को कहा जाता है। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कैसे और क्यों। 1920 में 1920 में एडविन हबल ने कहा था कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है और एक सिद्धांत दिया, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस, विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना। इसमें कहा गया है कि जब से ब्रह्मांड में विस्फोट हुआ था, बिग बैंग का विस्फोट हुआ था, तब से लेकर अब तक ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, मतलब बढ़ता ही जा रहा है। अब अपने इस प्रयोग को सिद्ध करने के लिए उन्होंने एक गुब्बारे का उदाहरण दिया। उसमें कहा गया, उसमें उन्होंने समझाने की कोशिश की कि एक गुब्बारे पर उन्होंने कुछ बिंदु लगा दिए और उसको फुलाने के लिए बोला। जैसे ही जो गुब्बारा फूलेगा तो वो बिंदु थोड़ा-थोड़ा दूर हटने लगेंगे, एक दूसरे से दूर जाने लगेंगे। इसी को सिद्ध करने के लिए कहा कि वो जो जब हम भरा हवा भरेंगे गुब्बारे के अंदर तो वो एक दूसरे से दूर जाते रहेंगे। इसी तरह से हमारे ब्रह्मांड का भी विस्तार हो रहा है, वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। जो गैलेक्सियां हैं, गैलेक्सियों के जो बीच की दूरी है, एक गैलेक्सी से दूसरे गैलेक्सी की जो दूरियां हैं वो बढ़ती जा रही हैं, वो एक दूसरे से दूर जा रही हैं। और यहीं पे जो गैलेक्सियों का जो साइज है, जो भी गैलेक्सी है उनका भी साइज बढ़ता जा रहा है। आगे चलकर इस पर रिसर्च हुआ, देखा वैज्ञानिकों ने कि गैलेक्सियों की दूरी तो बढ़ रही है, आपस में एक गैलेक्सी की दूरी दूसरी गैलेक्सी से बढ़ रही है, मतलब दूर होती जा रही है, लेकिन गैलेक्सियों का आकार नहीं बढ़ रहा है। इसी वजह से इनके इस सिद्धांत को आंशिक रूप से ही सत्य माना जाता है, जो कि कह सकते हैं कि शुरुआत तो था लेकिन पूरी तरह से सत्य नहीं था, लेकिन इसने एक शुरुआत की, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। अब हम देख लेते हैं मेन चीज़ों को, बिग बैंग theory के बारे में। बिग बैंग, बिग बैंग क्या था? ज़्यादातर कहते हैं, जैसा कि हम पढ़ते भी हैं, कि बिग बैंग की वजह से ही हमारे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ था। लेकिन इसमें हम कुछ ऐसी चीज़ें भी देखेंगे जो कि बेस लेवल से उठाई गई हैं, जो कि हमको बताएंगे कि बिग बैंग आखिर में है क्या, असलियत में था क्या। Seven, thirteen पॉइंट seven billion years ago, 13.7 अरब वर्ष पहले एक विस्फोट हुआ। किसके अंदर? एक छोटी सी बॉल जिसका आयतन बहुत छोटा था, जिसका वॉल्यूम बहुत कम था, जिसका वॉल्यूम अत्यंत कम था और जिसका टेम्परेचर और डेंसिटी अनंत थे।
उसका टेम्परेचर और जो डेंसिटी थी, जो घनत्व था और जो तापमान था वो अनंत था, उसको हम मेजर तक नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा टेम्परेचर और घनत्व था। एक समय आया इस छोटी सी बॉल के अंदर महाविस्फोट हुआ और सेकंड के कई लाखवें हिस्से में, एक सेकंड के कई लाखवें हिस्से में हमारे पूरी universe ka nirman हो गया। एक सेकंड से भी बहुत कम हिस्से में पूरे universe ka nirman हो चुका था। ये इतना भयानक और ज़बरदस्त विस्फोट था जिसने पूरे यूनिवर्स को आकार दे दिया, जिसे आज हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, सुन सकते हैं। जिन चीज़ों को, वो सभी चीज़ें कहाँ से शुरुआत हुई? बिग बैंग विस्फोट से। इसके बाद क्या-क्या आया हमारे सामने, इस विस्फोट से क्या निकल के आया? एनर्जी, ऊर्जा, स्पेस, टाइम, मैटर, फोर्सेस। इससे पहले इन सभी चीज़ों का कोई अस्तित्व नहीं था। बिग बैंग सिद्धांत, बिग बैंग विस्फोट के बाद इन सभी चीज़ों का निर्माण हुआ। पहली बार ऊर्जा का निर्माण हुआ, पहली बार स्पेस का, पहली बार समय आया, समय भी नहीं था उस समय। उसके बाद मैटर, पदार्थ का निर्माण हुआ और इसके बाद फोर्सेस, बलों का निर्माण हुआ। तो बिग बैंग जो विस्फोट था उसने इन सभी चीज़ों का निर्माण किया और आगे चलकर इन सभी ने और भी चीज़ों का निर्माण किया। उसको देख लेते हैं। हमने बिग बैंग विस्फोट से लेकर आज तक के टाइम को, आज तक के समय को हमने एक टाइमलाइन में ले लिया है, टाइमलाइन के अंदर ले लिया है कि किस समय पर क्या हुआ था। इससे समझने में आसानी होगी कि हम कहाँ पर चल रहे हैं और क्या समझ रहे हैं। तो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हमने इस पूरे टाइमलाइन को दो फेसेस में डिवाइड किया है। पहला है रेडिएशन एरा और दूसरा है मैटर एरा। रेडिएशन एरा का समय देखेंगे तो बिग बैंग विस्फोट से लेकर 100 सेकंड तक का माना जाता है रेडिएशन एरा। रेडिएशन, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रेडिएशन ही रेडिएशन था, जो कि अभी भी कुछ जगह मिल जाता है, अभी भी है, लेकिन इस समय और कुछ था ही नहीं। पूरे ब्रह्मांड में हर जगह सिर्फ और सिर्फ रेडिएशन ही रेडिएशन था, इसलिए इसको हमने रेडिएशन नाम लिया। फिर भी इस रेडिएशन के टाइम में एक तत्व का निर्माण हुआ, वो था हीलियम। अब हम जान सकते हैं ब्रह्मांड का पहला, सबसे पहला जो एलिमेंट था, जो तत्व था, वो था हीलियम। अक्सर लोग कहते हैं कि पहले, सबसे पहले हाइड्रोजन आया, नहीं, सबसे पहले हीलियम आया था। इस ब्रह्मांड में सबसे पहले जो एलिमेंट बना वो हीलियम बना था, इसको ध्यान रखना है। इसमें क्या-क्या हुआ था पहले फेज में देख लेते हैं। रेडिएशन एरा में, रेडिएशन एरा के बारे में बात करते हैं।
Time after big bang, immediate से लेकर 100 सेकंड तक का ये टाइम था, ये एरा था। एरा क्या होता है? महाकल्प कहा जाता है इसको हिंदी में। और ये जो एरा है वो बहुत बड़ी समय की राशि के लिए यूज किया जाता है, करोड़ों वर्ष के लिए यूज किया जाता है। लेकिन इसमें करोड़ों वर्ष से वर्षों से भी ज़्यादा ऐसी घटनाएँ घटित हो चुकी थी जिसके लिए भी हमने एरा का इस्तेमाल किया है। जब हम इसको डीप से पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, तो आप देखेंगे इस एरा के अंदर भी 8 फेसेस हैं जो कि मैंने यहाँ पे नहीं लिए हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें थी जो कि अक्सर पूछ ली जाती हैं, वही चीज़ें मैंने यहाँ पे ले ली हैं। कभी हम डिटेल में पढ़ेंगे तो उस, उसको लेकर एक वीडियो अलग से बनाएंगे। तो आज हम देख लेते हैं इसके बारे में, रेडिएशन एरा के बारे में। इसमें है, इसका जो टाइम था इमीडिएट से लेकर 100 सेकंड था रेडिएशन, सिर्फ और सिर्फ रेडिएशन। और आगे इसका जो टेम्परेचर था ten raise to the power forty, इसका जो टेम्परेचर था 10 की पावर 40 केल्विन था। 10 की पावर 40 केल्विन से लेके 10 की पावर चार, 10 की पावर 9 केल्विन तक था। अब आप सोच सकते हैं कि ये कितना ज़बरदस्त गर्म था, मतलब सब कुछ इतना ज़्यादा गर्म था, हम किसी भी चीज़ को मतलब कल्पना ही नहीं कर सकते कि कोई भी चीज़ उसके अंदर रह सकती है, कोई भी चीज़ बन सकती है। कि शुरुआत में इतना ज़्यादा तापमान था इसका, ब्रह्मांड का, जो कि 100 सेकंड के अंदर था 10 की पावर 40 केल्विन से लेकर 10 की पावर 9 केल्विन। इसके अंदर 10 की पावर 9 केल्विन आते आते एक एलिमेंट बना जिसका नाम था हीलियम, हीलियम बना। इस और क्या क्या हुआ इसमें देख लेते हैं। एनर्जी, एनर्जी थी इसमें, एनर्जी किस फॉर्म में थी? एनर्जी थी रेडिएशन के फॉर्म में। एनर्जी किस फॉर्म में थी उस समय? सिर्फ और सिर्फ रेडिएशन के फॉर्म में थी। इसके बाद अगर हम सुपर फोर्स की बात करें, क्योंकि फोर्सेस बने थे उस समय, इसमें 4 फोर्स बने थे, इनको सुपर फोर्स कहा जाता है। नंबर 1 ग्रेविटी, दूसरा था वीक, तीसरा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और चौथा था, चौथा था, फोर्थ था स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर।
उस समय रेडिएशन एरा के अंदर इन चार फोर्सेस का निर्माण हुआ था। इसके बाद आया हीलियम। इन सभी चीजों में इस तरह से बदलाव हुए कि इन्होंने हीलियम को जन्म दिया, पहला एलिमेंट यूनिवर्स का। अब हम इसके बाद आ जाते हैं इस फेज में। इसमें बाकी जो भी चीजें हुई इस वाले फेज में आकर हुई। इसमें क्या-क्या हुआ? एटम्स का निर्माण हुआ, गैलेक्सीज का निर्माण हुआ और स्टार्स का निर्माण हुआ, और इसके बाद प्लैनेट्स का निर्माण हुआ, प्लैनेट्स बने। इसके बारे में हम आगे आने वाली वीडियोस में पूरे डिटेल में पढ़ाएंगे। इसमें देख लेते हैं क्या टाइम था इसका। टाइम आफ्टर बिग बैंग पचास हजार साल से लेकर तीन अरब साल के बीच का ये समय था। तीन, जब से ये बिग बैंग विस्फोट हुआ था वहां से लेकर पचास हजार साल तक बहुत ज्यादा रेडिएशन था पूरे यूनिवर्स में। इसके बाद ज्यादा कुछ बदलाव नहीं हुआ, वो चीजें चलती रहीं, बस हीलियम का निर्माण हो चुका था। इसके बाद होना स्टार्ट हुआ, समय आ गया था पचास हजार साल। रेडिएशन, सॉरी, बिग बैंग से लेकर पचास हजार साल। अब हम पचास हजार साल से आगे चल रहे हैं। पचास हजार साल के आसपास क्या हुआ, एटम का निर्माण स्टार्ट हो गया था। एटम एज में आ चुके थे, एटम का निर्माण हुआ। इसमें हम देख लेते हैं इस फेज का जो समय था वो time after big bang fifty years से लेकर थ्री बिलियन ईयर्स तक था। पचास हजार साल से लेकर तीन अरब साल के बीच में ये फेज था। इसमें जो टेम्परेचर था वो काफी कम हो चुका था। ये टेम्परेचर गिरकर कितना आ गया था, तीन हजार केल्विन तक इसमें टेम्परेचर आ चुका था, मतलब टेम्परेचर काफी कम हो चुका था। In this stage the universe's temperature cool down enough for electrons to attach to nuclei for the first time, called recombination. This process helped create the universe's second element, hydrogen. इस स्टेज में ब्रह्मांड का तापमान इतना ठंडा हो जाता है जिससे इलेक्ट्रॉन्स पहली बार नाभिक से जुड़ जाते हैं, जिसे पुनर्संयोजन कहा जाता है। इस प्रक्रिया ने ब्रह्मांड के दूसरे तत्व हाइड्रोजन को बनाने में मदद की। यहां पर हाइड्रोजन का निर्माण हो जाता है। तो ये था हमारा मैटर एरा एटम्स के बारे में जानकारी। अब हम देखेंगे आगे के टॉपिक्स। आगे के टॉपिक्स में हम देखने वाले हैं फॉर्मेशन ऑफ गैलेक्सीज और ओरिजिन ऑफ स्टार्स, इसके बारे में बात करेंगे। जो एक और चीज है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी का कहना है कि बिग बैंग, बिग बैंग ने universe ka nirman किया और ज़्यादातर चीज़ें यहीं ये लिखा भी हुआ है, बिग बैंग की वजह से universe ka nirman हुआ। लेकिन असलियत में बिग बैंग ने रेडिएशन का विस्तार किया। असलियत में बिग बैंग ने रेडिएशन का विस्तार किया, उसके बाद चीज़ें बदली और बहुत सारी चीज़ों का जन्म होते चला गया। तो ये था हमारा बिग बैंग। अब मिलते हैं अगले टॉपिक पे, आज के लिए इतना ही।